यहां धूम दड़का तो होगा जब T20 क्रिकेट का एक्शन आपको देखने को मिलेगा और मुकाबला है भारत और पाकिस्तान के बीच एक्साइटेड फान्स है हम भी एक्साइटेड है फुल आउस है आप देख सकते हो कि दर्शक इतने डिले होने के बाद भी हार नहीं माने है वहाँ पे वेट किया है उन्होंने लेट्स प्लेगा लेट्स प्लेए पहली गेंद के लिए हो जाईए तैयार नई बॉल किसके हाथ में है रिनुका ठाकुर के करीबी मामला अभी तग एक भी रन नहीं मिला बाहरी किनारा और पहली सबलता लीजिए विकेट लेली है मेगना सिंग ने और वापस जाना पड़ेगा डगाउट इरम जावेद को खाता नहीं खुला है पाकिस्तान की टीम का और पहली कहा कि मुझे भी क्रिकेटर बनना है और मुझे गेंदवाजी करनी है इस बीच एक रन और मिल जाएगा ओ पहुँच गई पहुँच गई साथ साथ रेनुका ठाकुर को भी ले चली वहाँ पे हर्मन फील्डर थी तो तोड़ा जल्दबाजी दिखाना ही था बल्ले बास दीपती शर्मा को लाई है गिन्दबाजी के लिए वाजी फिल्ड लाजवाब फिल्ड रनाओ कम अप्यों सकता था चाय ये विकेट रेनुका ठाकुर को और यस्टी का भाट या को तो लगता है कि विकेट मिल गई okay can you just play that back for me just want to do not out can it you know qaqq not the slu over shiru kati hawaii rukh up naya hai or chara mil jangy hasa pressure bandra thamunee baki over kyunke 13 games se pahle kail chukiti akim ka release shot dunda inuka thakur ke uper yes is baron side pair boundary rider hey like in games se bohdo chara or mid wicket ki disha mein a akri over hey power play ka but but wabi bharat banaam pakistan jaisi match me choti gain top edge milal lakin pirse koji fielder wa maujud nichi charan or yeah this a bhi kul satik tdi kya cha ka dya tha munee ba ko kis mut mein saadh ddiya ab up a bar tere se hawa mein ball hai cash karne ke liha dive lagai पहुंच नहीं पाई लिस्क तो देना होगा अगर पाकिसान को 120-30 का स्कॉर चाहिए ऐसे स्टोक्स खेलें तो जरूर 125 बन सकते हैं बहुत ही शांदार एक तरह से आडा मारा अक्रास दो लाइन लेकिन बाउंडरी लाइन के बाहर बचा हुआ है मेगना के दो ओवर बाकी सब पूवर स्पिनर्स को डालने पड़ेंगे बड़ी लिए एक बड़ा विकेट मिला कप्तान बिस्मा क्या वाट रिव्यू लिया है क्यूंकि सेटल बैट बैटर है और अगर लख उनके साथ होची कि मुझे के बॉल ट्रैकिंग पिचिंग इन लाइन इंपक्स इन लाइन विकेट हिटिंग इस खिलती तो बैतर होता लेकिन अगर-मगर की अब कोई गुंजाइश नहीं एक और विकेट आसानी से अपनी नीन में भी एक आच पकड़ लेती इस नेराना एक बात थिर से वही प्रयास अब जैमी नहीं पहुंच प्रयास है बॉल आसमान में और फिर जैमी के हातों में एक बार फिर से विकेट चटकाई है रेनुकाने और रॉनक लाई है अपनी पहुंच सकें यह बड़ा सवाल फिलहाल तो कॉमंट्री वोक्स में पहुंच गई है वेदा कृष्णमूर्ती मेरे साथ में हो रावन बानोड और पहली गेन पर तेर्वे ओवर की चौका अलिया के नाम जब अंते मोवस में आपको बड़े हिट्टर की ज़रूरत थी लेकिन नौट आउट पॉइंट अफ कॉंटक्ट इस डिसीजिजिन पर उन पिचिंग आउटाइच इंपक्स इंपार इस नौट फोल विक इस दिसीजिजिजिन पर एंपिचिंग ज़िए पार ने रिव्यूमांगा था चेक्करने के लिए कि रणाउट है तो ने वह स्टंपिंग के लिए मांग है यहां पे और शायद एक बार फिर थाद अंपायर को रिव्यू करना पड़े यह नौट आउट का हिनि ने आएगा पर इसमें तो इतना समय था कि इंतजार करके भी बेल्स हटा सकती थी वही किया शेफाली वर्मा ने इसले सोलवा और उठार उनके नाम और चार ओवर का स्पेल देखने को मिल सकते हैं उनसे चार रन मिल जाएंगे ऐसा लगा नहीं था जिब शॉट खेला था कि चौका होगा और बिल्कुछ सीधा खेला च्के डाला था अच्छी बॉली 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 प्रदक्षन एंफील्ड को एक बार आपकरा देख चार तो मिलेंगे ओवर को समाप्त किया बाउंडरी के साथ सिंगर डिरेक एट और ये करीवी माला हो सकता है तीन स्टंप्स थी एम करने के लिए मिड़ कि ये दिसीजिए आएगा आउट का अख्री केंदे सोवर की कर दो चाहिए कॉटन बॉल्ड है अपील तो कर रही है शफाली वर्ड प्रमी पीस तरिक्स ये फिंगर नहीं दिसीजिए नहीं बदलने का तो सुप्सिग अउट का था आउट का था आउट का ही सिग्नल रहेगा विचाइफर्ट स्टंपिंग होगी ये बिल्कुल जीहां हाइब्रिट सते है ये जिस पर मुकाबला खेला जा रहा है डान दे ट्रैक सिंगल तो मिलेगा ही क्या दो की तलाश होगी जीहां और रनाउट का भी मौका है विकेट होनी चाहिए बिल्कुल होगी एक और रनाउट आज की पारी में पाकिस्तान के लिए ये अनाम अमीन बल्यवाजी करने के लिए आई है और विकेट आखरी गेंद पर पारी की करेंगी शुरुवात पाकिस्तान के बोलिंग की पहली बॉल शिफाली के सामने हलकी सी मूब्मेंट मिली है करीबी मामला था लेकिन पहला रान ये भारत का कॉमशी बॉक्स मेरा नाम है तीश्ट क्राल स्वागत करता हूं एक पर फिर से वेदा कृष्णमूर्ति का जाहेंगी आज बड़ा शॉट इसी बीच प्रती मांदना का पहला चक्का भारतिये पार इस बार फिर से वही जगा पर रन बटोर एस व्रीधी मांदना ने चार रन और जड़ दीजिए 12 बिना किसी नुकसान के लीजिए आपने जिक्र किया अश्रीधी मांदना की स्ट्रोक मेकिंग का एक और मुजायरा क्या कला दिखाती है एक चित्रबनाती है इसलिए कमफटबली का वसके उपर से बॉल मारने में सक्सेस्फुल रही है अच्छी लेया में लग रही है पहली मैश में भी बड़ी अच्छी लेया में लग रही थी बट उन्होंने विकेट थ्रो किया था यहां पे कमाल का शॉट देखिए लुथ उठाइए हर बार रीफले देखेंगे हर बार अब सरहाना करेंगे स्मिती मंदाना की अफसाइड पर कहते हैं कि स्मिती मंदाना बहुत अच्छी से खेलती है बट यह उनका फेवरेट शॉट है जो पिक अप पुल जो खिल के साथ खिलवार कर रही है स्मिती इस बार गैब ढून निकाला जैसे सुई में से धागा डालते है वैसे ही 25 वे है भारत का स्कोर 99 पहला बड़ा शॉट खुल कर खेला शिफाली वर्माने संकेत दिया अपने आकरामक रवईये का यह तो पिक अप शॉट था अपना पावर दिखा रही है शेफाली वर्मा अगर आप देखोगे तो बॉल पिछो के जब शिन हाइट पर आया है वहाँ पे उन्होंने मारा है बॉल कैच की मांग है टॉप एज हुआ था लेकिन इंफिल्ड के पार चार रन और अपरत के टीम के लिए बारा रन आ चुकी है आखरी बॉल क्या शेफाली वर्मा एक और बाउंडरी के लिए जाएगी जीहां बिलकुल गई इस बार मिड ओफ की उपर से चौक के पे चौक का वैतरीन ओवर एक तालिस रन है चार ओवर के बाद भारत के